Hello friends, welcome back my YouTube channel A S flavour fusion. Friends, आज हम आटे की मिठाई लेकर आए हैं। बहुत ही टेस्टी बनकर तैयार होती है और बहुत ही ज़्यादा हेल्दी होती है। इसको आप गेहूं के आटे से भी बना सकते हैं या आंगनवाड़ी के पाउडर से भी बना सकते हैं। मैं इसको आंगनवाड़ी के पाउडर से बना रही हूँ। इसमें गेहूं, चना, चीनी, सोयाबीन, मूंगफली, तेल, रोगी ये सब कुछ मिले होते हैं। छोटे बच्चों की ज़रूर खिलाएं, ये बहुत फ़ायदेमंद होते हैं। सर्दियों के मौसम में इनका टेस्ट दुगना हो जाता है। चलिए इसको बनाना शुरू करते हैं। मैं ये वाला पैकेट ले रही हूँ, आटा बेसन बर्फ़ी। इसको आप एक बार अगर सील खोल दे तो दोबारा यूज़ नहीं कर सकते। आप गेहूं के आटे से भी बना सकते हैं। सबसे पहले हाई फ्लेम पर कढ़ाई रखेंगे। एक कटोरी आंगनवाड़ी के पाउडर ऐड कर देंगे। आप कम ज़्यादा कर सकते हैं। इसको मीडियम फ्लेम पर फ्राई कर लेंगे, हल्का सा फ्राई कर लेंगे। इसको चलाते हुए फ्राई करते जाएंगे। चलते हैं नेक्स्ट प्रोसेस पर। हाई फ्लेम पर एक बाउल रख देंगे, उसमें एक कटोरी पानी ऐड करेंगे। जिस कटोरी से हमने पानी ऐड किया था उसी कटोरी से एक कटोरी शक्कर ऐड करेंगे। आप वाइट वाली चीनी भी ऐड कर सकते हैं। इसको हाई फ्लेम पर पकाएंगे। दो तीन तार की बनाएंगे, इसलिए इसको पकाते हुए जाएंगे। पाँच से सात मिनट तक बनाते जाएंगे, जब तक हमारी चाशनी गाढ़ी ना हो जाए। ये देखिए हमारी चाशनी ने कलर भी चेंज कर दिया है। ये देखिए, गैस को मीडियम फ्लेम पर कर देंगे। चलते हैं नेक्स्ट प्रोसेस पर। पाउडर में भी ब्राउन कलर आने तक इसको फ्राई करते जाएंगे, दो से तीन मिनट तक। ये देखिए ब्राउन कलर आ चुका है। इसको डार्क ब्राउन नहीं करेंगे, इसको ठंडा होने के लिए रख देंगे। एक बाउल में इसको निकाल लेंगे। एक कटोरी चारों मगज ऐड करेंगे। एक कटोरी बारीक कट किए हुए बादाम काजू ऐड करेंगे। इन सबको अच्छे से मिक्स कर देंगे। हाई फ्लेम पर पैन रख देंगे, उसमें दो चम्मच देसी घी ऐड करेंगे। कटोरी वाइट वाले तिल ऐड करेंगे। उसको हल्का सा ब्राउन कलर आने तक इसको फ्राई करेंगे मीडियम फ्लेम पर। देखिए फ्राई हो चुके हैं तिल, इनको भी ऐड कर देंगे। इन सबको अच्छे से मिक्स कर देंगे। अब हम इसमें ऐड करेंगे चाशनी। थोड़ी थोड़ी चाशनी ऐड करेंगे, सारी एक साथ नहीं ऐड करेंगे।
इसको अच्छे से मिक्स करते जाएंगे। जितने अच्छे से हम इसको अच्छे से मिक्स करेंगे उतने ही अच्छे से हमारे पेड़े बनकर रेडी होंगे। ये देखिए हमारा मिक्सचर रेडी है। हाफ स्पून देसी घी ऐड करेंगे। इसको अच्छे से हाथों पे लगा लेंगे और एक चम्मच भर के मिक्सचर की लेंगे। इसको जिस शेप में बनाना चाहते हो बना सकते हो। मैं इनको इनको ये शेप दे रही हूँ। देखिए कितने परफेक्ट, कितने टेस्टी बनकर हमारे पेड़े रेडी हुए हैं। सभी पेड़े इसी शेप में बना लूँगी। ये देखिए हमारे पेड़े रेडी है। ये देखिए कितने परफेक्ट, कितने सॉफ्ट, कितने टेस्टी बनकर रेडी हुए हैं। झटपट सी तैयार। इनको एक बार ज़रूर ट्राई कीजिए, यकीनन आप सबको पसंद आने वाले हैं। गाइस अगर आपको ये रेसिपी पसंद आई है, वीडियो को लाइक और शेयर करना मत भूलिए। फिर मिलते हैं एक नई रेसिपी के साथ। अल्लाह हाफिज़।